Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के साथ हम आपके सिलेबस का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, इसलिए मैं आपको पहले बोल देता हूं, अगर आपके पास टाइम होगा ना तो ध्यान से लेक्चर को सुनिएगा, नहीं तो आप स्किप करके निकल जाइए, क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस लेक्चर में हम ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसे ऐसे बेसिक कंसेप्ट बताएंगे जिनकी हेल्प से आपके लिए चैप्टर बेहद आसान हो जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, चैप्टर का नाम है समित संख्या और डिमाइवर प्रमेय। डियर स्टूडेंट्स, आपकी किसी किसी बुक में आप देखेंगे तो यहाँ पर डिमोवियर प्रमेय लिखा होगा, किसी किसी बुक में डिमाइवर प्रमेय लिखा होगा, दोनों का मतलब एक ही होता है। बहुत ही इंटरेस्टिंग, जो हमारे बच्चे क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ करके आए हैं उन्होंने कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ा है, लेकिन उन्होंने डिमाइवर प्रमेय नहीं पढ़ी है। पहले इंटरमीडिएट के सिलेबस में डिमाइवर प्रमेय हुआ करती थी, अभी उसको हटा दिया गया है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये लेक्चर और ये क्लास आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। आज के इस लेक्चर में हम फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे कि समित संख्या अर्थात कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होती है, इसकी क्या आवश्यकता है, क्यों इसके बारे में हम लोगों को पढ़ना पड़ता है। आइए डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डियर स्टूडेंट्स, आपको यहां पर समित संख्या का बेसिक कंसेप्ट बताएंगे, उसके बाद समित संख्या कैसे बनी है ये बताएंगे, और ऐसे ऐसे टर्म्स आपको यहां पर देखने के लिए मिलेंगे जिससे आपको आश्चर्य होगा कि अभी तक हम लोग इसके बारे में क्यों नहीं जानते थे। सबसे पहले स्टार्टिंग करते हैं डियर स्टूडेंट्स एक द्विघात समीकरण को हल करने से। आप कहोगे सर इस समित संख्या में यह द्विघात समीकरण कहां से आ गया? शांति से सुनिए पहले ध्यान से, अभी आपको समझ आएगा कि यह द्विघात समीकरण कहां से आ गया। डियर स्टूडेंट्स, आपको याद होगा क्लास टेंथ में आप एक चैप्टर पढ़े थे जिस चैप्टर का नाम था द्विघात समीकरण, और उस द्विघात को समीकरण को हल करने के लिए आपको अलग-अलग विधियां बताई गई थी, जिसमें से जो पहली विधि थी, पहला मेथड था, बोर मत होइएगा, ध्यान से सुनिए अगर आपको, आप ये चाहते हैं कि आपको पूरा लेक्चर समझ में आ जाए, आपको ये चैप्टर सबसे आसान लगने लगे, उसके लिए आप लोगों को पूरे मन से ध्यान से समझना है और जो बातें मैं नोट करने के लिए कहूंगा उसको आपको नोट करते हुए चलना है। मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान से सुनते चलिएगा। आप वहां जब द्विघात समीकरण को सॉल्व करते थे तो वहां पर उसको सॉल्व करने के थ्री मेथड्स आपको बताए गए थे। पहला मेथड था गुणनखंड विधि, दूसरा मेथड था पूर्ण वर्ग बना करके, तीसरा मेथड का नाम था डियर स्टूडेंट सूत्र विधि, जिसको हम बोलते हैं फार्मूला मेथड। वहां पर आपको याद होगा लास्ट एक्सरसाइज में आपको एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाया गया था जिसका नाम था विविक्त कर अर्थात डिस्क्रिमिनेंट। उसकी हेल्प से आप ये चेक करते थे इस दिए गए द्विघात समीकरण के कैसे मूल हैं।
वहां पर तीन कंडीशन आपको पढ़ाई गई थी। नंबर पहली कंडीशन आपको बताया गया था कि अगर d का मान ग्रेटर देन जीरो हो, d अर्थात डिस्क्रिमिनेंट जिसको हम विविक्तकर कहते हैं, अगर उसकी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आती है अर्थात धनात्मक आती है, पॉजिटिव आती है, तो वहां पर आपको बताया गया था कि इसके वास्तविक एवं असमान मूल होते हैं, means real and distinct roots होते हैं, ऐसा आपको बताया गया था। सेकेंड कंडीशन आप लोगों ने वहां पढ़ा था, if d is equal to zero अर्थात विविक्तकर अर्थात डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू अगर जीरो हो जाती थी, इन that case आप लोग बोलते थे इस दिए गए द्विघात समीकरण के दोनों मूल समान हैं और रियल हैं अर्थात वास्तविक हैं, इक्वल एंड रियल रूट्स की बात वहां पर होती थी। थर्ड कंडीशन पे थोड़ा गौर दीजिएगा, वहां पर आप लोगों ने एक कंडीशन और पढ़ी थी dear students, d is less than zero अर्थात विविक्तकर का मान जब जीरो से छोटा होता है अर्थात नेगेटिव होता है, इन that case आपको बताया गया था कि इस सिचुएशन में दिए गए द्विघात समीकरण के कोई वास्तविक मूल नहीं होते हैं और उसको आप लोग क्लास टेंथ में सॉल्व नहीं करते थे। क्यों नहीं करते थे वही हम लोग डिस्कस करेंगे और वहां से आपके सामने एक नई संख्या निकल करके आएगी जिस संख्या का नाम होगा डियर स्टूडेंट्स काल्पनिक संख्या। आइए डिस्कस करते हैं। एक बार की बात है डियर स्टूडेंट्स, आइलर नाम के एक गणितज्ञ थे, वो एक द्विघात समीकरण को हल कर रहे थे और उसको हल करते समय वो फंस गए और उसको हल नहीं कर पा रहे थे। देखो अभी नॉर्मली आप लोगों से पूछा जाए क्या आप किसी भी द्विघात समीकरण को हल कर सकते हैं, तो नॉर्मली प्रत्येक बच्चा यही बोलेगा कि सर द्विघात समीकरण को हल करने के लिए तो मेरे पास तीन रामबाण तरीके हैं और उसमें से सबसे खतरनाक तरीका फार्मूला मेथड है, कोई नहीं लगेगा तो हम फार्मूला लगा देंगे सर, सॉल्व तो कर ही लेंगे। ये कॉन्फिडेंस हमारे अंदर इसलिए आता है क्योंकि हमें अभी जानकारी का अभाव है। आइलर नाम के गणितज्ञ जब उस समीकरण को हल कर रहे थे तो उनके सामने कुछ समस्याएं आई। आइए उन समस्याओं से आपको रूबरू कराते हैं। उनका जो समीकरण था डियर स्टूडेंट्स वो था x square plus four is equal to zero. यह एक द्विघात समीकरण है जिसको आइलर नाम के गणितज्ञ हल करने का प्रयास कर रहे थे, इसको सॉल्व करने की कोशिश कर रहे थे और इसको वो सॉल्व नहीं कर पाए। आइए देखते हैं क्यों नहीं कर पाए। डियर स्टूडेंट्स नॉर्मली अगर हम लोग इसको सॉल्व करना चाहें तो कैसे सॉल्व करेंगे? आप लिखोगे this implies that x square plus four is equal to zero, again implies that x square is equal to minus four, सही है। तो dear students x is equal to root over minus four आ जाएगा, मीन्स ये जो x की वैल्यू है रूट माइनस फोर के इक्वल होगी, अर्थात माइनस चार का जो वर्गमूल होगा वही इस इक्वेशन का, इस समीकरण का रूट होगा अर्थात मूल होगा। अब अगर हम आपसे पूछें कि sir under root minus four की वैल्यू बता दीजिए तो आप नहीं बता पाएंगे। यही प्रॉब्लम उनको भी हुई थी। आइलर नाम के जो गणितज्ञ थे, आइलर नाम के जो गणितज्ञ थे डियर स्टूडेंट्स, वो भी यही नहीं कर पा रहे थे।
ध्यान दीजिएगा, आइलर नाम के जो गणितज्ञ थे वो भी यही काम नहीं कर पा रहे थे। सपोज आप सोचते हो कि रूट ओवर माइनस फोर का हम क्या करते हैं, स्क्वायर रूट निकालते हैं और इसका स्क्वायर रूट अगर हमें प्लस टू हम लोग लिख देते हैं या प्लस टू हमें मिलता है, और अगर हम माइनस टू लिखते हैं, दोनों सिचुएशन में डियर स्टूडेंट्स ये गलत है। दोनों सिचुएशन में गलत क्यों है ध्यान दीजिए, क्योंकि डियर स्टूडेंट्स अगर आप टू का स्क्वायर करोगे ना तो आपको प्लस फोर मिलेगा और माइनस टू का स्क्वायर करोगे तब भी आपको प्लस फोर मिलेगा, क्योंकि किसी भी रियल नंबर का जब हम स्क्वायर करते हैं, उसका वर्ग करते हैं डियर स्टूडेंट्स, तो हमेशा क्या हो जाती है, पॉजिटिव हो जाती है, हमेशा वो क्या हो जाती है, धनात्मक हो जाती है। कहने का मतलब माइनस अंडर रूट माइनस चार जो है, मीन्स माइनस फोर जो है, उसका स्क्वायर रूट ना तो प्लस टू को लिखा जा सकता है ना तो माइनस टू को लिखा जा सकता है, तो मामला फंस गया। मीन्स इसका स्क्वायर रूट जब नहीं निकल पाया तो उस सिचुएशन में इस दिए गए दिए गए द्विघात समीकरण का हल करना, इसका सलूशन फाइंड करना इम्पॉसिबल लग रहा था। तो यहीं पर उन्होंने क्या किया, आइलर नाम के गणितज्ञ ने एक नई संख्या की खोज की और उसका नाम आयोटा रखा। आइए देखते हैं कैसे उन्होंने खोज की। उन्होंने डियर स्टूडेंट्स ऐसे लिखा, कहा x is equal to under root जो माइनस फोर है इसको root over four into under root minus one क्या हम लिख सकते हैं, आप बताइएगा, लिख सकते हैं। अब डियर स्टूडेंट्स उन्होंने क्या किया, क्योंकि हमें रूट फोर की वैल्यू प्लस माइनस टू मिल जाएगी और इस root under root minus one को उन्होंने आयोटा नाम दे दिया, जिसको स्मॉल आई से उन्होंने रिप्रेजेंट किया। मीन्स आयोटा जो है इसकी वैल्यू डियर स्टूडेंट्स कितनी होगी, अंडर रूट माइनस वन होगी। इसको शॉर्ट में आई से दिखाते हैं और इसको हम लोग फुल फॉर्म में बोलते हैं आयोटा है। इस आयोटा की खोज डियर स्टूडेंट्स किसने की थी, आइलर नाम के गणितज्ञ थे, उन्हीं के नाम से इसका नाम आयोटा रख दिया गया और इसको स्मॉल आई से रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग। देखो इस आयोटा की खोज के पश्चात इस तरह के द्विघात समीकरण का सलूशन भी क्या हो गया, पॉसिबल हो गया। जैसे अगर सपोज कर लो डियर स्टूडेंट्स कोई एक द्विघात समीकरण दिया है x square plus nine is equal to zero, ध्यान दीजिएगा x square plus nine is equal to zero हमारे पास एक द्विघात समीकरण दिया गया है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया है और हमें इसे हल करने की ज़रूरत है, इसे हमें सॉल्व करने की आवश्यकता है। तो अगर हम इसको सॉल्व करते तो सेम सिचुएशन हमारे सामने आती, x square is equal to minus nine, this implies that x is equal to root over minus nine. फिर से माइनस नाइन का स्क्वायर रूट निकालना हमारे लिए पॉसिबल ना होता, हमारे लिए संभव ना होता, लेकिन इस आयोटा की खोज के पश्चात आराम से हम लोग इस द्विघात समीकरण को, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं डियर स्टूडेंट, सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, X is equal to आप रूट नाइन को अलग लिखेंगे, इंटू में under root minus one dear students अलग कर देंगे। This imply that x is equal to इसकी वैल्यू प्लस माइनस थ्री हो जाएगी, इसकी वैल्यू आयोटा हो जाएगी, तो x की जो वैल्यू होगी वो प्लस माइनस यहाँ पर थ्री आई आपको मिल जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से आयोटा की खोज हुई। मींस अभी तक आप लोगों ने जिन भी संख्याओं के बारे में पढ़ा था वो सभी की सभी संख्याएं डियर स्टूडेंट्स वास्तविक संख्याएं थी, रियल नंबर थी। यहाँ पर आपके सामने एक नई संख्या निकल करके आ गई है, जिस संख्या का नाम है कौन सी संख्या? काल्पनिक संख्या, जिसके साथ आई लग जाएगा, जिसके साथ आयोटा लग जाएगा, हमेशा से ध्यान रखिएगा उस संख्या को काल्पनिक संख्या बोला जाता है। कौन संख्या? काल्पनिक संख्या बोला जाता है। और डियर स्टूडेंट जो हमारी समित संख्या होती है, वास्तविक संख्या और काल्पनिक संख्या का मिश्र रूप होती है, इसीलिए उसको हम लोग सम्मिश्र संख्या के नाम से जानते हैं। तो अभी तक हमने आपके साथ जो डिस्कस किया उसमें हम लोगों ने एक नई बात ये सीखी कि वास्तविक संख्याओं के साथ साथ काल्पनिक संख्याओं की एक दुनिया होती है जिसके साथ आयोटा अर्थात आई लग जाता है। वो सभी की सभी संख्याएं जो होती हैं डियर स्टूडेंट्स उनको हम लोग क्या बोलते हैं? काल्पनिक संख्या बोलते हैं, इमेजिनरी नंबर के नाम से जानते हैं। अब थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करेंगे पावर ऑफ आयोटा पे, या आप कह सकते हैं वैल्यू ऑफ आई पर। ठीक है, आई की जो वैल्यू होती है क्या क्या हो सकती है, कैसे कैसे हो सकती है, देन हम आपके साथ कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए खूब ध्यान से आप लोग समझते चलिएगा। जो छोटी-छोटी बातें यहाँ पर आपको यूजफुल लगे उसको आप लोग नोट भी कर सकते हैं और नोट भी करते चलेंगे। देखिएगा डियर स्टूडेंट्स, अब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे, किसकी बात करेंगे भाई? Power of iota, power of iota, जिसको हम लोग कह सकते हैं डियर स्टूडेंट्स क्या, आई की घात, आई की घात, आई की घात क्या है, इसकी वैल्यू किस तरीके से फाइंड की जाती है, इसके बेसिस पे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एकदम छोटे छोटे स्टेप को लेते हुए जीरो टू हीरो लेवल की क्लास आपकी हो रही है। देखो डियर स्टूडेंट्स, जब कोई भी लेक्चर मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं तो मैं ये पूरा प्रयास करता हूं कि एक छोटे से छोटे कंसेप्ट को भी क्लियर किया जाए, जिससे आपके एग्जाम में किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आए ना, आप उसको आसानी से सॉल्व कर सकें, आपको कहीं कोई दिक्कत ना हो। इसलिए लेक्चर को ध्यान से सुनिए, क्वेश्चन खुद ब खुद सॉल्व हो जाएगा, ध्यान से समझते चलिए। तो डियर स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करने वाले हैं पावर ऑफ आयोटा अर्थात आई की घात के बारे में।
आई की घात। डियर स्टूडेंट्स, अभी हमने आपको पढ़ाया कि जो आई होता है उसकी value under root minus one होती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। समझते चलिएगा ध्यान से डियर स्टूडेंट्स। अगर हम दोनों साइड का स्क्वायर करें तो डियर स्टूडेंट्स आई स्क्वायर की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, माइनस वन मिलेगी। ध्यान समझते चलना डियर स्टूडेंट्स, आई की value under root minus one होती है, इसको आइलर नाम के मैथमेटिशियन, आइलर नाम के गणितज्ञ बता के चले गए। उसके बाद हमने ये कहा कि हम आई की घात पर चर्चा करने वाले हैं। जैसे कभी-कभी क्वेश्चन में आ जाता है डियर स्टूडेंट्स, आई की घात 1002 लिखा हुआ है और आपसे इसकी वैल्यू पूछ लेगा कि भैया इसकी वैल्यू क्या होगी। तो इस तरह की क्वेश्चन, या आई की पावर 41 दे दिया गया और आपसे पूछेगा कि भाई इसकी वैल्यू क्या होगी आप बताओ। इन that case आपको आई की घात के बारे में प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए, जो हम आपको समझाने वाले हैं। डियर स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, आई की value under root minus one होती है, आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है। अगर हम आई की पावर थ्री निकालें, समझना डियर स्टूडेंट्स, आई की पावर थ्री की वैल्यू कैसे निकाली जाएगी, इसको आई स्क्वायर इंटू हम लोग आई कह सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, तो आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है। फाइनली डियर स्टूडेंट्स इसकी वैल्यू माइनस आई आपको मिल जाएगी। माइनस वन मिला और क्या मिला, माइनस आई। आई की पावर फोर लिख देते हैं डियर स्टूडेंट्स, इसको हम लोग आई स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, माइनस वन का स्क्वायर करोगे डियर स्टूडेंट्स तो प्लस वन आएगा। ये आपको आई की वैल्यू, आई स्क्वायर, आई की पावर थ्री और आई की पावर फोर की वैल्यू यहाँ से मिल गई। अब हम यहाँ से आई की पावर फाइव निकालना चाहें तो डियर स्टूडेंट्स को हम लोग आई की पावर फोर इंटू आई लिख सकते हैं। आई की पावर फोर की वैल्यू वन है इंटू आई, माने आई हो जाएगा। आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर इस हम आई की पावर फाइव को और कुछ भी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हो, किसी भी तरीके से इसको सिंप्लीफाई करोगे वैल्यू आई ही आएगी। तो सबका अपना अपना तरीका है, आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर डियर स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ पर आई की पावर सिक्स लिख दें, आई की power four into I square लिख करके डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, आई की पावर फोर की वैल्यू वन होती है, स्क्वायर वैल्यू माइनस वन होती है, तो कुल मिलाकर के यहाँ पर आपको कितना मिल जाएगा, माइनस वन मिल जाएगा। अब सपोज करिए आई की पावर सेवन की वैल्यू हम फाइंड करने के लिए आप लोगों से कहें तो आप क्या लिखोगे, आई की पावर सिक्स इंटू आई लिख दो, आई की पावर सिक्स की वैल्यू माइनस वन है तो फाइनली ये आपको माइनस आई मिल जाएगा। क्लियर हो रही है बातें डियर स्टूडेंट्स। आई की पावर अगर हम एट लिख दें तो आई की पावर फोर की पावर टू लगा दो, इसकी वैल्यू जो होगी आपको प्लस वन मिल जाएगी। डियर स्टूडेंट्स बस ध्यान से समझिएगा, आई की घात हम लगातार बढ़ा रहे हैं। आई स्क्वायर की वैल्यू हमने निकाला, यहाँ पे देखिएगा हमें माइनस वन मिला। आई की पावर थ्री की वैल्यू हमने फाइंड किया, यहाँ पर हमें माइनस आई मिली। आई की पावर फोर की वैल्यू हमने निकाला, प्लस वन मिला। आई की पावर फाइव की वैल्यू निकाली तो आई मिला। आई की पावर सिक्स की वैल्यू तो डियर स्टूडेंट्स माइनस वन मिला। आई की पावर सेवन की वैल्यू तो माइनस आई मिली। आई की पावर एट की वैल्यू डियर स्टूडेंट्स कितनी मिल गई, प्लस वन मिल गई। देखिए ध्यान से, अगर आप देखेंगे तो जो आई है इसकी घात कुछ भी हो, घात कुछ भी हो, कितनी भी बड़ी घात लगी हो, जो आई की घात की वैल्यू है वो केवल और केवल इतनी होती है। देखो कितना, plus one plus iota minus one minus iota, इन चार वैल्यू के अलावा आई की घात कितनी भी बड़ी लगी हुई हो उसकी वैल्यू, उसका मान कुछ और नहीं हो सकता है। बात समझ में आ रही है? आई की घात कितनी भी बड़ी लगी हुई होगी, आई की जो वैल्यू होगी डियर स्टूडेंट्स वो केवल और केवल यही आएगी, या तो प्लस वन आएगा, या तो प्लस आयोटा आएगा, या तो माइनस वन आएगा, या तो माइनस आयोटा आएगा। इन चार वैल्यूज के अतिरिक्त, इन चार मानों के अतिरिक्त कोई पांचवा मान नहीं आता है। इतनी बात तो समझ में आई होगी। अब हमारे माइंड में यह बात आ रही होगी कि सर अगर हमें कुछ ऐसा लॉजिक पता चल जाता कि डायरेक्टली हम ये समझ जाते कब वन आएगा, कब आयोटा आएगा, कब माइनस वन आएगा, कब माइनस आयोटा आएगा, तो फिर काम बन जाता है हमारा। तो उसी के लिए मैं आपको लॉजिक सिखाने वाला हूं। डियर स्टूडेंट्स, जो आई की घात लगी हुई होगी, ध्यान से हमारी बात को सुनिएगा। अब जो आई की घात लगी हुई होगी उस आई की घात को आप चार से भाग देंगे, सुनिएगा ध्यान से, चार से भाग देंगे। अगर वो पूर्णतः विभाजित हो जाता है, मीन्स पूरी तरीके से डिविजिबल हो जाता है, पूरी तरीके से कट जाता है, तो उसकी वैल्यू जो होगी वन हो जाएगी। कैसे सर? जैसे सपोज करिए कहीं पे लिखा है आई टू द पावर ट्वेंटी, अब ट्वेंटी को फोर से डिवाइड करोगे तो पूरा पूरा कट जाएगा, चार पंचे बीस होता है, तो इसलिए इसकी वैल्यू डियर स्टूडेंट्स कितनी होगी वन। आई की पावर सर लिखा है सिक्सटीन, वैल्यू कितनी होगी वन। आई की पावर ट्वेल्व, वैल्यू कितनी होगी वन, क्योंकि यहां पर आई की जो भी घातें लगी हुई हैं वो फोर की मल्टीपल हैं, अर्थात फोर से डिविजिबल है, अर्थात चार से कटने वाली हैं, इसलिए उसकी वैल्यू हमेशा डियर स्टूडेंट्स कितनी आएगी वन आएगी। क्लियर है बातें? अगली चीज सुनिएगा, अगर हम चार से भाग दें, उसकी घात को चार से भाग दें और शेषफल एक प्राप्त हो, शेषफल कितना प्राप्त हो डियर स्टूडेंट्स एक प्राप्त हो, तो वहां पर उसकी वैल्यू आयोटा हो जाती है। जैसे आई की पावर ट्वेंटी वन लिखा है, ट्वेंटी वन लिखा है, तो इसकी वैल्यू की बात करोगे डियर स्टूडेंट्स तो इसकी वैल्यू आयोटा हो जाएगी। आई की पावर सेवनटीन आई हो जाएगा, आई की पावर थर्टीन आई हो जाएगा। लॉजिक क्या है यार इसके पीछे, ये भी समझ लो आप लोग। देखो डियर स्टूडेंट्स, ये जो आपके सामने आई की पावर ट्वेंटी वन लिखा है, इसको हम आई की पावर फोर और उसके फाइव इंटू हम लोग आयोटा लिख देंगे। अब आई की पावर फोर, चार पंचे बीस, ये ट्वेंटी हो गया, इसकी वैल्यू वन हो जाएगी बच्चा, आयोटा इसकी वैल्यू आई ही तो आएगी ना। बस यही छोटा सा लॉजिक है जो हमें ध्यान रखना है। जैसे ये है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, आई की पावर फोर होल की पावर फोर इंटू आयोटा, तो चार चौके सोलह, इसका मान एक हो जाएगा और ये बच्चा इसका मान आई हो जाएगा। तो आपको हमने ये समझाया कि अगर आई की घात जो है, आई की जो पावर है वो फोर से डिविजिबल होगी डियर स्टूडेंट्स, तो उस सिचुएशन में उसकी वैल्यू वन होगी। अगर फोर से डिवाइड करने पर रिमाइंडर वन बचता है, एक शेषफल प्राप्त हमें होता है, इन that case उसकी वैल्यू आयोटा हो जाएगी। और अगर उसको हम फोर से डिवाइड करते हैं और वहां पर टू रिमाइंडर आता है, माने दो बचता है, तो उसकी वैल्यू माइनस वन हो जाएगी, क्योंकि जो बाद में बचेगा वही ध्यान, ध्यान देना है। आई बचा मीन्स आई की पावर वन बच गया, माने एक, एक शेषफल बचा माने आई की पावर वन बचा, आई की पावर वन की वैल्यू आई हो जाएगी। दो शेषफल बचा माने आई स्क्वायर बचा, आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, क्लियर हो जाएगा। तीन बचा शेषफल तो आई की पावर थ्री की वैल्यू माइनस आई होती है, उसकी वैल्यू माइनस आई हो जाएगी। समझ आ गई बातें? तो डियर स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा, ये पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा बच्चों कि क्या समझ आ गया होगा कि अगर जो आई की घात लगी हुई होगी, अगर आई की घात पूर्णतया विभाज्य होगी, अगर आई की घात जो होगी वो चार से पूर्णतया विभाजित हो जाएगी, फुल्ली डिविजिबल होगी डियर स्टूडेंट्स, तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। अगर हम उसको फोर से डिवाइड करें और हमें रिमाइंडर कितना मिले सर, अगर हमें डियर स्टूडेंट्स रिमाइंडर वन मिले तो उस केस में उसकी जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, उसकी जो वैल्यू है वो आयोटा हो जाएगी। और रिमाइंडर अगर टू बचेगा तो वैल्यू माइनस वन हो जाएगी, और रिमाइंडर अगर थ्री बचेगा तो वैल्यू माइनस आई हो जाएगी। अब इसके लिए ट्रिक ध्यान रखिएगा, फार्मूला ध्यान रख लीजिएगा आप लोग। फार्मूला क्या ध्यान रखना है डियर स्टूडेंट्स, देखिएगा, जैसे अगर घात आएगी वो फोर के के फॉर्म में होगी तो उसकी वैल्यू जो होगी डियर स्टूडेंट्स हमेशा वन हो जाएगी। और अगर वो आई की पावर फोर के प्लस वन के फॉर्म का होगा, इसकी वैल्यू आई अर्थात आयोटा हो जाएगी। अगर आई की पावर फोर के प्लस टू के फॉर्म की होगी तो इसकी वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। आई की पावर फोर के प्लस थ्री के फॉर्म का होगा डियर स्टूडेंट्स, इसकी वैल्यू जो है वो माइनस आयोटा हो जाएगी। बस इसी चार रूपों में आएगी। कहने का मतलब वही सेम है डियर स्टूडेंट्स कि अगर आई की जो घात लगी है वो चार से डिविजिबल होगी, चार से विभाज्य होगी तो उसकी वैल्यू प्लस वन आएगी। चार से विभाजित करने के पश्चात अगर एक शेष बचता है तो आई आएगी, दो शेष बचता है तो माइनस वन आएगा, थ्री रिमाइंडर बचता है तो माइनस आयोटा आएगा। इसकी हेल्प से आप लोग आयोटा की सारी वैल्यूज को कितनी भी बड़ी से बड़ी घात लगी होगी डियर स्टूडेंट्स, आप लोग बहुत ही इजीली, बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। इसमें आपके सामने कहीं कोई डाउट नहीं आएगा। आइए इसी के बेसिस पे हम आपके सामने कुछ एग्जाम्पल लेकर के आते हैं। कुछ छोटे-छोटे एग्जाम्पल हम लोग डिस्कस कर लेते हैं डियर स्टूडेंट, जिसकी हेल्प से ये कंसेप्ट आपका और बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएगा। समझिएगा ध्यान से डियर स्टूडेंट्स, हमने वास्तविक संख्याओं के बारे में पढ़ लिया, काल्पनिक संख्याओं के बारे में पढ़ लिया। इसके पहले इसकी छोटी क्लास में आप लोगों ने केवल और केवल वास्तविक संख्याओं के बारे में पढ़ा था, केवल और केवल रियल नंबर्स के बारे में पढ़ा था। आज के इस लेक्चर के साथ आप एक नई संख्या सीख रहे हैं, जिस नई संख्या का नाम डियर स्टूडेंट्स काल्पनिक संख्या है, जिसके साथ आयोटा लग जाएगा वही काल्पनिक संख्या होगी। अब देखिए आयोटा की पावर के बेसिस पे आपके एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, थोड़ा आप ध्यान से देखिएगा। जैसे डियर स्टूडेंट्स मान लीजिए आई की पावर हमारे पास लिखा गया 20, ठीक है, और हमसे इसकी वैल्यू पूछ लिया, या आई की पावर 101 आ गया इसकी वैल्यू पूछ लिया, या आई की पावर 200 आ गया इसकी वैल्यू हमसे पूछ लिया। तो इसकी वैल्यूज़ को हम लोग, ये सारी की सारी वैल्यूज़, ये सारे के सारे मान हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, आयोटा की घात का यूज़ करके हम लोग कैसे निकालेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स देखिएगा, इसको आप लोग आई की पावर 4 होल की पावर 4 लिख सकते हैं। और आपको पता है सर आई की पावर 4 की वैल्यू 1 होती है, तो 1 की पावर 4 हो जाएगा वैल्यू, आंसर आपका कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। बहुत ही आसान है। क्या करना है, आई की घात जो कुछ भी लगी होगी उस आई की घात को आई की घात 4 के रूप में कन्वर्ट करना। ऐसे कर लो या आप ऐसे कर लो, आई की पावर 4 इंटू फाइव के रूप में लिख सकते हैं। मीन्स ये जो है डियर स्टूडेंट्स हमारा, ये सिंस आई की पावर 4 के के फॉर्म का है ना, आई की पावर 4 के के फॉर्म का है, देयरफॉर इस आई की पावर 20 की जो वैल्यू होगी 1 होगी। हम ऐसे भी कर सकते हैं, जो हमने आपको लॉजिक जो फार्मूला बताया वैसे भी कर सकते हैं, या इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो this is the best method solving this. वो सब लॉजिक तो ठीक ही है, बट, uh, क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हम लोग स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो हमारे लिए वो बेटर हो जाता है। डियर स्टूडेंट्स आइए अगला देखते हैं हम लोग। आई की पावर 101 लगी हुई है, इसको कैसे सॉल्व करोगे सर? इसको आई की पावर 4 और होल की पावर 25 लिखिएगा, इंटू डियर स्टूडेंट्स आई की पावर आप 1 लगा दीजिएगा, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखिए ध्यान से 1 हो जाएगा, 1 इंटू आयोटा हो जाएगा। डियर स्टूडेंट्स की वैल्यू कितनी आएगी, आयोटा आएगी, अर्थात इसका आंसर जो होगा डियर स्टूडेंट्स वो आई आ जाएगा। समझ आ रही है बातें? ऐसे आई की पावर 200 जो लगा हुआ है इसकी वैल्यू को हम लोग फाइंड करना चाहते हैं तो इसको कैसे लिखेंगे, आई की पावर 4 और होल टू the power 50 लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं। और आई की पावर जो 4 है डियर स्टूडेंट्स इसकी वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है, तो 1 की पावर 50 अगर हम लोग लगाएंगे तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी, और ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आई की घात वाले क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं आपको कहीं ना कहीं समझ में आ गया होगा डियर स्टूडेंट्स। एक दो क्वेश्चन टास्क के फॉर्म में दे देते हैं जिसको आप लोग फाइंड करके मुझे बताएंगे कि इसकी वैल्यू कितनी आएगी, जिससे मुझे भी भरोसा हो जाएगा कि आप लोगों ने लेक्चर को लास्ट तक देखा है और पूरा का पूरा इसको डियर स्टूडेंट्स आप लोगों ने समझने का प्रयास किया है और आपको समझ में भी आया है। देखिए ध्यान से, जैसे डियर स्टूडेंट्स आई की पावर 51 की वैल्यू फाइंड करिएगा, फिर आई की पावर 500, 5001 लिख देता हूँ, इसकी वैल्यू फाइंड करिएगा, दूसरा क्वेश्चन है, है ना। और तीसरा क्वेश्चन एक और लिख लीजिएगा, आई की पावर 207 की वैल्यू डियर स्टूडेंट्स आपको फाइंड करना है। ये तीन क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करिएगा और कमेंट सेक्शन में आकर के मुझे आंसर बताइएगा। डियर स्टूडेंट देखिए, अभी हमारे चैप्टर का नाम समित संख्याएं एवं डिमॉइवर प्रमेय है, complex numbers and De Moivre theorem है। अभी तक हमने कॉम्प्लेक्स नंबर समित संख्या का नाम तक नहीं लिया और ये लेक्चर 20 मिनट के ऊपर का हो चुका होगा, आप लोग देख रहे होंगे। तो क्या है इसके पीछे रीजन, इतना हमने आपके साथ क्यों डिस्कस किया? कुछ तो खास बात होगी इसलिए हमने आपके साथ डिस्कस किया। बिल्कुल आपका इंतजार समाप्त। अब हम लोग पढ़ने चल रहे हैं समित संख्या क्या होती है। पहले नॉर्मली बताते हैं, बाकी सारी चीजें हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, ऐसी संख्या जिसका एक भाग वास्तविक होता है और एक भाग काल्पनिक होता है, मीन्स ऐसी संख्या जो वास्तविक और काल्पनिक का मिश्र रूप होती है उसी को सम्मिश्र संख्या, उसी को कॉम्प्लेक्स नंबर के नाम से जाना जाता है। अब आप लोग बताओ कि काल्पनिक संख्या बताने की आवश्यकता थी कि नहीं थी? थी ना, इसलिए मैंने आप लोगों को बताया। देखो यार, आपकी बुक में जितना लिखा हुआ है उसी को देख करके मैं पढ़ाऊंगा ना तो आपको समझ में भी नहीं आएगा। मैं चीज़ों को दूर से, नज़दीक से, पीछे से, आगे से कनेक्ट करके आपको समझाने का पूरा प्रयास कर रहा हूं, सो आपको समझ में आएगा 100%। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। आइए समझा देते हैं डियर स्टूडेंट। ऐसा नंबर जो a प्लस आई बी के रूप में होता है उसको कॉम्प्लेक्स नंबर कहा जाता है। डियर स्टूडेंट, इसको हम लोग जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। आज बस इतना जान लीजिए, इसी को कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं। बाकी नेक्स्ट लेक्चर में हम अब कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल पार्ट क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर का इमेजिनरी पार्ट क्या होता है, उसकी क्या प्रॉपर्टीज होती है, उसका मॉडुलस क्या होता है, एवरीथिंग हम धीरे धीरे करके आपको सिखाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही आपको बताएंगे। आशा करते हैं ये लेक्चर जो फर्स्ट लेक्चर है आपको जरूर जरूर समझ में आया होगा। डियर स्टूडेंट्स, हम आप लोगों से एक छोटा सा निवेदन करना चाहेंगे कि आप इस लेक्चर को अपने सभी के सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए और उन्हें ये बता दीजिए कि यहाँ पर एक नया चैप्टर स्टार्ट हुआ है आपके अपने चैनल DD Mathematical Solution पे। तो अगर आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर्स को मिस किया है तो चलिए ठीक है, उसको आप कंप्लीट करते रहिएगा। लेकिन यहाँ पर आपके पास एक फिर से सुनहरा अवसर आया है, उसको आप लोग गंवाइए मत और फिर से इस चैप्टर को पढ़ना स्टार्ट कर दिए। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.